हेलो दोस्तों, Todaystockmarket में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं फिर से एक ऐसे स्टॉक लेके आया जो कि बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, लेकिन इस स्टॉक का अगर बात करें तो इसका सितंबर क्वार्टर का result according to June quarter net profit में हमें गिरावट देखने को मिला था, जिस वजह से इस स्टॉक में हमें थोड़ा बहुत गिरावट देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों अगर मैं बात करूँ इस स्टॉक का तो इसमें हमें खरीदारी का मौका मिल रहा है फॉर the long term, क्योंकि स्टॉक बहुत ही फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है और स्टॉक एफएमजी सेक्टर से बिलोंग करता है। तो दोस्तों हम चलिए वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं कि वो स्टॉक है कौन सा। दोस्तों मैं वीडियो शुरू करने से पहले एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरी जो भी वीडियो का लेटेस्ट उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे कुछ ऐसे स्टॉक लेके आता हूँ जो कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही ज़बरदस्त साबित हो सके और शॉर्ट टर्म में भी अच्छा खासा मुनाफा मिल सके। तो दोस्तों हम चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आप लोगों से मैं यानी कि आप लोगों से बात कर रहा हूँ ब्रिटानिया इंडस्ट्री लिमिटेड के रिगार्डिंग। दोस्तों अगर इसका मैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो लगभग इसमें पॉइंट थ्री थ्री परसेंट का हमें रिटर्न देखने को मिला था। अगर वहीं इस स्टॉक का मैं पिछले वन मंथ की बात करें तो यहाँ पे पिछले वन मंथ में इस स्टॉक में हमें लगभग साढ़े छः परसेंट का गिरावट ही देखने को मिल रहा है। अगर वहीं बात करें इस स्टॉक का पिछले सिक्स मंथ का, तो पिछले सिक्स मंथ में इस स्टॉक में हमें लगभग फोर्टीन परसेंट का राउंड फिगर में बोल सकते हैं रफली कि हमें रिटर्न देखने को मिल रहा है। वहीं अगर इसका वन ईयर का अगर चार्ट देखें तो पिछले एक साल में इस स्टॉक में हमें ट्वेल्व परसेंट से अधिक का रिटर्न देखने को मिल रहा है। लेकिन इस स्टॉक में हाल ही के दिनों में मतलब ज़बरदस्त तरीके का हाई बनाया था, वहाँ से इस स्टॉक में हमें प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिला है। और दूसरी बात एक और है वजह इस स्टॉक में थोड़ा सा गिरावट का, क्योंकि इसका नेट प्रॉफिट जो था सितंबर क्वार्टर का जो रिजल्ट आया है according to June quarter net profit हमें इस इसमें गिरावट देखने को मिला है नेट प्रॉफिट में, जिसको वजह से इस स्टॉक में थोड़ा सा हमें गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही ज़बरदस्त साबित हो सकता है, आप चाहो तो इसके ऊपर फोकस बना के रख सकते हो दोस्तों। अगर इसका मैक्स अगर पिछले फाइव ईयर का यहाँ पे चार्ट देखें तो आप देख सकते हो कि लॉन्ग टर्म की मैं हमेशा बात करता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो लगभग one hundred thirty seven percent से अधिक का हमें रिटर्न देखने को मिल रहा है पिछले फाइव ईयर में, कितना ज़बरदस्त तरीके से रिटर्न दिया है। वहीं अगर बात करेंगे यहाँ पे सबसे अधिक दिनों का चार्ट पैटर्न का, आप देख सकते हो कितना ज़बरदस्त तरीके से इस स्टॉक का यहाँ पे चार्ट देखने को मिल रहा है। लगभग यहाँ पे छः हज़ार रफली बोल सकते हैं छः हज़ार परसेंट का हमें रिटर्न देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो चलिए इस स्टॉक से रिलेटेड देख लेते हैं कुछ और इन्फॉर्मेशन कि आजकल इस स्टॉक में कितने लोगों ने डिलीवरी आ, कितना डिलीवरी उठ रहा है, खरीदारी हो रहा है इस स्टॉक में, उस चीज़ से रिलेटेड भी थोड़ा सा डेटा देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे लास्ट ट्रेडिंग सेशन का, तो आप देख सकते हो ज़बरदस्त तरीके से इस स्टॉक को लोगों ने खरीद के अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रहा है दोस्तों। लगभग यहाँ पे हमें फिफ्टी सेवन परसेंट से अधिक की इसमें डिलीवरी हमें देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि इस स्टॉक में हमें खरीदारी करने का मौका मिला है दोस्तों। क्योंकि अगर हमें दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट इसका अगर अच्छा हमें देखने को मिलेगा then stock हमें फोर थाउजेंड के एबव पे हमें ट्रेड करते हुए देखने को मिल सकता है।
यानी कि ऑल टाइम हाई हमें देखने को मिल सकता है अगर इसका दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट अच्छा आता है तो। क्योंकि अभी स्टॉक में हमें मौका ही खरीदारी करेंगे तो हमें हमें हर गिरावट में थोड़ा बहुत क्वांटिटी खरीद के अपने पोर्टफोलियो में ऐड करनी चाहिए। अगर कोई लॉन्ग टर्म के लिए कोई स्टॉक ढूंढ रहे हैं तो एफएमसीजी सेक्टर का ये स्टॉक अच्छा साबित हो सकता है। वहीं मैं बात करेंगे इस स्टॉक से रिलेटेड कुछ और इन्फॉर्मेशन का, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे 52 लो की बात करेंगे तो स्टॉक 2100 के ऊपर ट्रेड कर रहा था जब देश में लॉकडाउन हुआ था। वहाँ से इस स्टॉक में रिकवरी करके यहाँ पे 4000 के ऊपर हमें एक न्यू हाई देखने को मिला है, जो कि ये स्टॉक जुलाई में हाई बनाया था 52 वीक हाई। वहीं अगर बात करेंगे इसका फेस वैल्यू का तो हमें एक रुपया देखने को मिल रहा है। वहीं इसका बात करेंगे नेट प्रॉफिट का तो वो भी मैं दिखा देता हूँ, जो बात कर रहा हूँ कि इसमें गिरावट हुई है, आप देख सकते हो यहाँ पे नेट प्रॉफिट जो है सितंबर क्वार्टर के और ये रहा जून क्वार्टर का। जून क्वार्टर में इक्यावन हज़ार करोड़ का हमें नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। वहीं में बात करेंगे तो यहाँ पे हमें मात्र छियालीस हज़ार यहाँ पे हमें नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो अगर मैं बात करेंगे डिविडेंड से रिलेटेड तो यहाँ पे डिविडेंड अभी तक सबसे पहले अगर बात करेंगे 2020 में तो यहाँ पे अप्रैल में लगभग इंटरिम डिविडेंड दिया था कंपनी ने थर्टी फाइव रुपये प्रति शेयर का। वहीं फिर से यहाँ पे अगस्त में एटी थ्री रुपया प्रति शेयर इंटरिम डिविडेंड अगेन दिया है कंपनी ने, जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब देखेंगे इसमें प्रमोटर का होल्डिंग कितना है इस स्टॉक में, तो ये भी देख लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो लगभग इक्यावन परसेंट के रफली यहाँ पे सितंबर क्वार्टर में हमें होल्डिंग देखने को मिल रहा है प्रमोटर का। दोस्तों क्या प्रमोटर का शेयर कोई प्लेस भी है, तो यहाँ पे वो भी देख लेते हैं डेटा। तो यहाँ पे कोई शेयर प्लेस नहीं है दोस्तों प्रमोटर का, वो भी हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो चलिए इस स्टॉक से रिलेटेड कुछ और भी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। यहाँ पे मैं बात करूँगा सबसे पहले इसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट का। तो यहाँ पे इनकम स्टेटमेंट से रिलेटेड कुछ देख, यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे इनकम अकॉर्डिंग टू सेल्स की बात करेंगे तो यहाँ पे जून क्वार्टर में जो था सेम उतना ही मात्र सेल्स में वन करोड़ का गिरावट देखने को मिला है, लेकिन कंपनी ने एक्सपेंडिचर अधिक बुक करके यहाँ पे नेट प्रॉफिट को रिड्यूस कर दिया, कम कर दिया, यहाँ पे डिक्रीज कर दिया है, जैसे कि हमें यहाँ पे डेटा देखने को मिल रहा है। वहीं अगर मैं बात करूँगा इस स्टॉक से रिजर्व एंड सरप्लस से रिलेटेड, तो यहाँ पे हमें रिजर्व एंड सरप्लस भी जो कि बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। यहाँ पे पिछले आ, पिछले साल के अकॉर्डिंग इस साल थोड़ा सा हमें इंक्रीज ही देखने को मिल रहा है। वहीं बात करेंगे डेप्ट से रिलेटेड, तो यहाँ पे कंपनी के पास इस साल अधिक डेप्ट दिखाया कंपनी ने, ये भी एक बहुत बड़ी रीजन है, आप देख सकते हो ईयर बाय ईयर। लेकिन इस साल कंपनी ने अदर लाइबिलिटी लगभग नाइन हंड्रेड से एबव दिखाया है, जो कि यहाँ पे करेंट लाइबिलिटी भी लगभग ट्वेंटी फाइव करोड़ से अधिक हमें देखने को मिल रहा है। वहीं बात करेंगे फिक्स एसेट से रिलेटेड, तो यहाँ पे company year by year fix asset increase करते जा रहा है। तो यहाँ पे मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि यहाँ पे दिन ब दिन कंपनी और ग्रो होते जा रही है। तो स्टॉक तो दोस्तों बहुत ही अच्छा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, लेकिन यहाँ पे यही रीजन है कि थोड़ा सेल्स में गिरावट देखने को मिला है, नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिला है, जिसकी वजह से इसमें थोड़ा सा हमें करेक्शन इस स्टॉक में देखने को मिल रहा है, क्योंकि ऑल टाइम हाई थे स्टॉक लगभग फोर थाउजेंड के ऊपर। तो यहाँ से भी हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है और स्टॉक में अभी हमें गिरावट थोड़ा सा देखने को मिल रहा है। लेकिन ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है, जैसे कि मैंने डेटा दिखाया था। फिर से यहाँ पर अगर देखेंगे म्यूचुअल फंड की होल्डिंग इस स्टॉक में तो लगभग साढ़े छः परसेंट के रफली बोल सकते हैं कि यहाँ पे म्यूचुअल फंड की होल्डिंग है। वहीं बात करेंगे यहाँ पे प्रमोटर का तो लगभग इक्यावन परसेंट के रफली यहाँ पे होल्डिंग है, ये भी देख सकते हैं, लेकिन कोई प्रमोटर का शेयर दोस्तों प्लेस नहीं है। वहीं एफ आई की बात करेंगे तो यहाँ पे सोलह परसेंट से अधिक की होल्डिंग हमें एफ आई के भी देखने को मिल रहा है। और वहीं बात करेंगे यहाँ पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का तो लगभग ना के बराबर होल्डिंग है, लेकिन इंश्योरेंस कंपनी का four point six two percent की होल्डिंग हमें देखने को मिल रही है। वहीं अदर डे की बात करेंगे तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट सेवन सिक्स की होल्डिंग हमें देखने को मिल रहा है। वहीं यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर का भी फिफ्टीन परसेंट से अधिक की होल्डिंग हमें देखने को मिल रहा है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं इस स्टॉक से रिलेटेड कुछ और इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे हमें अगर इसका अगर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल जो देखने को मिल रहा है वो ट्रिपल थ्री का हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पे सॉरी फोर थ्री का, यानी कि तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये पॉइंट फोर फाइव का, जो कि यहाँ से दोस्तों हमें कुछ ही दिनों के लिए इस, इस, इस स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रहा है। हालांकि अगले अगर एक दो महीने की बात करें तो स्टॉक हमें फिर से फोर थाउजेंड के ऊपर ट्रेड करते हुए हमें देखने को मिल सकता है।